पहला क्वेश्चन है, नव डार्विनवाद के अनुसार जीवन के विकास के लिए उत्तरदायी है उत्परिवर्तन, प्राकृतिक चयन, इनमें से दोनों, इनमें से कोई नहीं। According to neo Darwinism which one the responsible for evolution of organism. तो ये क्वेश्चन टीजीटी 2010 में पूछा गया था और इसका आंसर सही होगा सी, इनमें से दोनों। यानी नव डार्विनवाद के अनुसार किसी जाति की जीव संख्या पर कई कारकों के प्रभावों के कारण इनसे नई जातियों का विकास होता है। कई कारक प्रभावित होते हैं जिससे नई जातियों का विकास होता है और इसके अनुसार उत्परिवर्तन और प्राकृतिक चयन दोनों जीवन के विकास के लिए उत्तरदायी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव उद्विकास की व्याख्या करने वाले उत्परिवर्तनवाद को प्रतिपादित किया था, किसने प्रतिपादित किया था? ये क्वेश्चन tgt biology 2005 में पूछा गया था कि the mutations theory explaining organic evolution was proposed by, किसने किया था? आंसर सही होगा पहला, हुगो डी व्रीज ने। हुगो डी व्रीज ने किया था। आपको बता दें कि हुगो डी व्रीज ने इवनिंग प्रिमरोज, इवनिंग प्रिमरोज के पौधों पर एक प्रयोग किया था और अपने प्रयोगों के आधार पर इन्होंने वर्ष 1901 ईस्वी में नई जीव जातियों की उत्पत्ति के बारे में एक नया मत दिया, जिसे उत्परिवर्तन सिद्धांत कहा जाता है या म्यूटेशन थ्योरी कहा जाता है। और जातीय लक्षणों में अकस्मात हो जाने वाले वंशागत परिवर्तनों को डी व्रीज ने उत्परिवर्तन नाम दिया। यानी उत्परिवर्तन किसे कहा है इन्होंने? कहा जो आकस्मिक लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं, वंशागत लक्षण जो परिवर्तन हो जाते हैं, उन्हें ही क्या कहा जाता है? उत्परिवर्तन कहा जाता है। और उत्परिवर्तन अनिश्चित होते हैं, निश्चित नहीं होते हैं। ये लाभदायक, निरर्थक या हानिकारक भी हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से किस वैज्ञानिक ने ओइनोथीरा लैमार्कियाना पर कार्य किया था? ऐसा कौन सा वैज्ञानिक है? Which of the following scientist worked on Oenothera lamarckiana? TGT 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर सही होगा सी, एच डी ब्रीज ने। एच डी ब्रीज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, उत्परिवर्तन उद्विकास के लिए आवश्यक है क्योंकि, उत्परिवर्तन उद्विकास के लिए आवश्यक है क्योंकि mutation is essential for evolution because, answer सही होगा इसका बी, यह नई विभिन्नताएं पैदा करता है। आपको बता दें कि उत्परिवर्तन एक ऐसी घटना है जिसमें पैदा होने वाली संतान माता पिता से भिन्न लक्षण वाली होती है, उसे क्या कहा जाता है? म्यूटेशन कहा जाता है या उत्परिवर्तन कहा जाता है। और यह भिन्न लक्षण आने वाली पीढ़ियों में स्थानांतरित होना चाहिए। इस सिद्धांत को हॉलैंड के वैज्ञानिक हुंगो डिब्रीज के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। हुंगो डिब्रीज ने प्रतिपादित किया था। और उत्परिवर्तन का मूल कारण क्या था? डीएनए की संरचना में बदलाव होना, जिससे नई विभिन्नताएं या वेरिएशंस पैदा हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विकास के संबंध में डार्विन फिंच प्रमाण देती है, यानी Darwin's finch provide evidence of evolution from. PGT 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था कि जैव विकास के संबंध में डार्विन फिंच प्रमाण देती है। आंसर होगा इसका सी, भौगोलिक वितरण का, जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, most convincing in Darwin theory is. TGT 2005 में क्वेश्चन पूछा गया था कि most convincing in Darwin theory is, तो इसका आंसर क्या होगा? पहला, मल्थस एस्से, यानी मल्थस का निबंध। आपको बता दें कि पूरे विश्व में भ्रमण करने के बाद डार्विन ने भूविज्ञान विषय पर पुस्तकें लिखी, भूविज्ञान विषय पर पुस्तकें लिखी जब पूरा विश्व घूम कर आए। साथ ही जीव जातियों की उत्पत्ति से संबंधित परिकल्पनाएं भी विकसित की, परिकल्पनाएं भी बताई इन्होंने, और इस परिकल्पना के विकास में इनके विचारों पर लाइन के भूविज्ञान तथा थॉमस मल्थस के आबादी पर लेखों का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाति विविधता प्रदर्शित करता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, जाति विविधता प्रदर्शित करता है पूछा गया है पीजीटी 2003 में, तो इसका आंसर होगा सी, लघु उद्विकास, माइक्रो Evolution. आपको बता दें कि लघु उद्विकास में जीव जातियों की प्रत्येक आबादी में पीढ़ी दर पीढ़ी होते रहने वाले जीनी, जीनी का मतलब है आनुवंशिक परिवर्तनों का आकलन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विकास का महत्वपूर्ण प्रमाण है। महत्वपूर्ण प्रमाण क्या है जैव विकास का? आंसर इसमें कौन सा सही होगा? आप लोग इसका उत्तर देंगे कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अठारह में छपी पुस्तक प्राकृतिक चुनाव द्वारा जातियों की उत्पत्ति के रचयिता कौन थे? Lamarck, Wallace, Oparin, Darwin. TGT 2002 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर सही होगा डी, कौन सा होगा? डार्विन। आपको बता दें कि चार्ल्स डार्विन ने भूविज्ञान विषय पर कई पुस्तकें लिखी, अभी मैंने आपको बताया भी था, और इन्हें वर्ष 1931 में ब्रिटिश सरकार ने बीगल नामक विश्व सर्वेक्षण जहाज पर प्रकृति वैज्ञानिक के रूप में काम करने का अवसर दिया था और तभी इन्होंने पूरे विश्व में भ्रमण किया था और इन्होंने अपनी एक पुस्तक प्राकृतिक चुनाव द्वारा जातियों की उत्पत्ति ये भी प्रकाशित की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रजातियों की उत्पत्ति यानी ओरिजिन ऑफ स्पेसीज नामक पुस्तक प्रकाशित हुई, कब प्रकाशित हुई थी? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और इसका आंसर होगा डी अठारह ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैटिफैक्शन, इम्प्रेक्शन और कंप्रेक्शन प्रकार हैं, किसके प्रकार हैं? जीवाश्म के, जीवाणु के, बीजाणु के, विषाणु के। यह क्वेश्चन tgt biology 2013 में पूछा गया था, तो इसका आंसर सही होगा पहला, जीवाश्म के प्रकार होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाश्म का वर्गीकरण निम्न किस आधार पर किया जा सकता है? किस आधार पर? आंसर सही होगा इसमें डी, उपर्युक्त सभी, यानी संपीड़ाश्म, मुद्राश्म और पर्पटाश्म, यानी तीनों में किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जीवाश्म निर्माण की प्रक्रिया में सहायक है? जीवाश्म निर्माण की प्रक्रिया में सहायक है, तो आंसर सही होगा सी, ए और बी दोनों, यानी रिप्लेसमेंट सिद्धांत और इनफिल्ट्रेशन सिद्धांत, ये दोनों। आपको बता दें कि जीवों या उनके अंगों का जीवाश्म के रूप में संरक्षण की प्रक्रिया जीवाश्म निर्माण कहलाती है और या कह लीजिए कि फॉसिलाइजेशन कहलाती है। और इसमें दोनों सिद्धांत जैसे रिप्लेसमेंट सिद्धांत और इनफिल्ट्रेशन सिद्धांत सहायक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत डेंड्राइट जीवाश्म आते हैं? किसके अंतर्गत आते हैं? आंसर सही होगा डी, स्यूडोफॉसिल के अंतर्गत। बता दें, कभी-कभी कुछ चट्टानें किसी पादप या प्राणी का रूप ले लेती हैं, जिससे इन्हें अनेक पुरावनस्पति वैज्ञानिकों के द्वारा जीवाश्म समझा जाता है, परंतु इनके विस्तृत अध्ययन से ज्ञात होता है कि ये कोई पादप अथवा जीव नहीं है, ये प्रतिदर्श कूट जीवाश्म या स्यूडोफॉसिल कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरीसृपों तथा पक्षियों की संयोजक कड़ी कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टीजीटी 2005 में पूछा गया था। Which is the connective link of reptiles to bird? Answer सही होगा इसका बी, आर्कियोप्टेरिक्स। आपको बता दें कि आर्कियोप्टेरिक्स सरीसृपों और पक्षियों के बीच की संयोजक कड़ी समझा जाता है, यानी रेप्टाइल्स एंड बर्ड की कनेक्टिंग लिंक होती है ये। और यह एक प्राचीन पक्षी था जिसके जीवाश्म लगभग 15 करोड़ वर्ष पुरानी जुरासिक चट्टानों से मिले हैं।
पंद्रह करोड़ वर्ष पुरानी चट्टानों से। और किस चट्टानों से? जुरासिक चट्टानों से मिले हैं। इसमें सरीसृपों की भांति लंबी पूंछ, चोंच में दांत तथा अग्रपात की अंगुलियों पर पंजे थे और पक्षियों की भांति इसके अग्रपाद उड़ने के लिए पंखों में रूपांतरित थे। और आर्कियोप्टेरिक्स जीवाश्म की खोज एंड्रियाज वैगनर के द्वारा की गई थी, एंड्रियाज वैगनर के द्वारा। और इसे सरीसृप एवं पक्षी वर्ग के मध्य एक संयोजक कड़ी या कनेक्टिंग लिंक के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्कियोप्टेरिक्स का जीवाश्म किसने खोजा था? देखिए क्वेश्चन पूछा गया तो इसका आंसर कौन सा होगा? आंसर से होगा पहला, एंड्रियाज वैगनर ने आर्कियोप्टेरिक्स का जीवाश्म खोजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाश्मीकरण का दूसरा नाम है। टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया ये कि जीवाश्मीकरण का नाम क्या है दूसरा, यानी fossilization is also known by the name, इसे किस दूसरे नाम से जाना जाता है? आंसर सही होगा सी, प्रिजर्वेशन के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें कि प्राचीन काल के जीव जो हमारी पृथ्वी पर वास करते थे, रहते थे, परंतु वे बाद में विलुप्त हो गए, उनके अवशेष हमें भूपटल की चट्टानों में मिलते हैं और इन्हें ही जीवाश्म कहा जाता है। और इस क्रिया को जीवाश्मीकरण या फोसिलाइजेशन या प्रिजर्वेशन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाश्म पाए जाते हैं, किसमें जीवाश्म पाए जाते हैं? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर सही होगा डी, अवसादी शैल में जीवाश्म पाए जाते हैं। तो तलछटी या अवसादी शैल अतीत काल से समुद्र की तलहटी पर जमी तलछट, जो रेत होता है, कंकड़ होते हैं, कीचड़ होते हैं आदि में की कड़ी होकर ठोस परतों के रूप में जमता गया, चाहे वो रेत हो, कंकड़ हो, कीचड़ हो, खनिज हो, ये सब जमते गए जमते गए और शैलें बनती गईं, चट्टानें बनती गईं। समुद्री तलछट का अधिकांश भाग नदियों, पहाड़ों से लाती है, जहां पर गर्मी, सर्दी, पवन वेग एवं वर्षा से अग्नि तथा अन्य चट्टानों के घिसने टूटने से ये बनती रहती है। और अतीतकालीन पादप और जंतु इस तलछट में दबकर स्तरित चट्टानों में परिरक्षित हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम स्तनी प्रकट हुए, प्रथम स्तनी कब प्रकट हुए थे? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और इसका आंसर सही होगा बी, ट्राइएसिक काल में प्रथम स्तनी प्रकट हुए थे, यानी लगभग में 24.8 करोड़ वर्ष पूर्व ट्राइएसिक काल का प्रारंभ हुआ था। 24.8 करोड़ वर्ष पूर्व ट्राइएसिक काल का प्रारंभ हुआ था और इसकी अवधि 3.5 करोड़ वर्ष मानी गई। किसकी? ट्राइएसिक काल की। और इस युग में आदि उभयचर विलुप्त हो गए तथा सरीसृपों का तीव्र प्रसार हुआ और विभेदीकरण भी हुआ। इस काल के अंतिम चरण में अंडा देने वाले, कहने का मतलब अंडयुज स्तनियों की उत्पत्ति भी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के जैव विकासी इतिहास में टखने की अस्थि सर्वप्रथम किसमें विकसित हुई थी? किसमें? आंसर सही होगा बी, होमो सैपियंस निएंडरथेलेंसिस। आपको बता दें कि मनुष्य के जैव विकासी इतिहास में टखने की अस्थि का विकास सबसे पहले होमो सैपियंस निएंडरथेलेंसिस में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम उभयचर किस काल में उत्पन्न हुई? सबसे पहले उभयचर किस काल में उत्पन्न हुए थे? आंसर सही होगा डी, डिवोनियन काल में उत्पन्न हुए थे। डिवोनियन काल में जंतुओं के विकास के क्रम में मांसल पंख पंख मछलियां महत्वपूर्ण थी। मांसल पंख वाली मछलियां जो थी महत्वपूर्ण थी और इनमें से कुछ के शरीर में मोटे अस्थि शल्क भी पाए जाते थे, शल्क भी होते थे और भीतरी वायु आशय भी होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास की इकाई है। विकास की इकाई क्या है? जनसंख्या, समुदाय, समूह, जाति। आंसर सही होगा ए, जनसंख्या या population. The unit of the evolution is population. Next question है, जैव परिवर्तन का परम स्रोत है। जैव परिवर्तन का परम स्रोत क्या है? टीजीटी 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था और इसका आंसर सही होगा डी, उत्परिवर्तन या म्यूटेशन, यानी the ultimate source of organic variations is mutation. आपको बता दें कि जैव परिवर्तन या ऑर्गेनिक वेरिएशंस का परम स्रोत उत्परिवर्तन या म्यूटेशन होता है और उत्परिवर्तन के कारण ही किसी जीव प्रजाति में ऐसा बदलाव आ सकता है या आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्परिवर्तन अधिकतर होते हैं। उत्परिवर्तन अधिकतर होते हैं लाभदायक, हानिकारक, अप्रभावी, प्रभावी। टीजीटी 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था तो इसका आंसर सही होगा सी, उत्परिवर्तन अधिकतर अप्रभावी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लीमर इडरी इडरी पाया जाता है। लीमर इडरी इडरी किसमें पाया जाता है? इसका आंसर सही होगा सी, मेडागास्कर में लीमर इडरी इडरी पाया जाता है। आपको बता दें कि इनकी सबसे बड़ी जाति इडरी इडरी संकटापन्न है। इडरी इडरी क्या है? संकटापन्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जावा मानव की खोज की थी। जावा मानव की खोज किसने की? यूजीन डुबाय ने। यूजीन डुबाय ने सन अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में जावा मानव की खोज की थी।